Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. और दोस्तों मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने MCQ one general English for B.Ed entrance Assam university silchar 2024 के लिए ये क्वेश्चंस लेके आया हूँ। सो आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और देखो online classes शुरू हो रहा है बहुत ही जल्द, मतलब इस महीने के एंड से। सो आप लोग अभी से रजिस्ट्रेशन कर लो। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको monthly fees 200 rupees advance पे करना होगा। और मतलब अभी पे करके आप लोग उस ग्रुप में ऐड हो जाओगे, ऑफिशियल ग्रुप पे, watsapp पे। सो उसमें कुछ भी नोटिफिकेशन आएगा तो सो मैं उसमें आप सबको डायरेक्टली बता दूंगा। और आप अभी मतलब 200 रुपीज़ पे करोगे तो मतलब वो काउंट कब होगा, जब से मतलब क्लास शुरू होगा तब से, मतलब एक महीने के बाद कह सकते हैं आपको फिर से पे करना होगा। सो अभी आप लोग 200 रुपीज़ पे करके ग्रुप में ऐड हो जाओ। सो पे करने के लिए आपको थ्रू upi यानी फ़ोनपे, जीपे या पेटीएम से 9101467653 इस नंबर पे पे करके इसका screenshot मेरे watsapp नंबर पे भेज देना, जो कि सेम नंबर है 9101467653। और देखो लास्ट ईयर भी बहुत सारे कह सकते हैं 99% स्टूडेंट मेरे इससे आ, कह सकते हुआ है, गवर्नमेंट कॉलेज प्राइवेट कॉलेज सब में हुआ है। सो आप लोग चेक कर सकते हो यूट्यूब पे जाके, या मतलब कह सकते हो बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने लास्ट ईयर किया है और अभी b.ed का कोर्स कर रहे हैं अभी, सो उनसे पूछ सकते हो आप लोग। सो भरोसा कर सकते हो आप लोग और जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो Rubel Sir Academy. सो शुरू करते हैं आज का जो पहला क्वेश्चन यानी question number 1, he got too tired dash over work. So option A because of, option B because of, option C on, option D for. कौन सा राइट आंसर होगा? He got tired because of over work, मतलब किस लिए, काम ज़्यादा करने के लिए मतलब वो टायर्ड हो गए, मतलब ओवर वर्क। सो ये कह सकते हैं अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन ये सबसे मतलब हुआ है। सो आपको मैं पूरा डिटेल में समझा दूंगा सब कुछ online classes पे। Question number 2, building has been built dash new plan. Building मतलब बिल्ट हुआ किस हिसाब से, देखो accordance to, in accordance with, option C for, option D about. इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन बी यानी इन अकॉर्डेंस विथ। बिल्डिंग कैसे बना, in accordance with new plan, new plan के हिसाब से। So option B is the correct answer. Question number 2, to come round. To come round का मतलब कह सकते हैं कौन सा इडियम एंड फ्रेज हो सकता है, टू एग्री या कैजुअल विजिट या टू विजिट या option D to accept an argument. So कौन सा राइट आंसर होगा, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी टू एग्री, मतलब समझना, एग्री करना, ठीक है, सहमत होना। क्वेश्चन नंबर देखो 3, Mahatma Gandhi said compassion. Compassion का आप लोग बोलो, देखो compassion is more important than the truth. Truth से ज़्यादा मतलब कह सकते हैं कंपेशन इंपॉर्टेंट है। इसका एंटोनिम यानी अपोजिट मीनिंग क्या है कंपेशन का? Option A hardihood, option B callousness, option C uncivility, option D violence. कौन सा राइट आंसर होगा? कंपेशन मतलब डिटरमाइन कह सकते हो, सो, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी यानी कैलकुलसनेस, मतलब इसमें प्रॉब्लम है। So option B is the correct answer. Question number four, request, इसका सिनोनिम क्या है? सिनोनिम का मतलब है सिमिलर मीनिंग। सो रिक्वेस्ट का सिमिलर मीनिंग क्या है? आस्क, प्लीज या सजेस्ट या कह सकते हैं ऑप्शन डी ऑफर। इसका जो राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन ए यानी आस्क, कुछ पूछना। So option A is the correct answer. Question number five, antonym of ad lib. Ad lib का ऑपोजिट मीनिंग क्या है? इम्प्रोवाइज या एक्स एक्सटेम्पोराइज या डेलिबरेट या स्पॉन्टेनियस। कौन सा राइट आंसर होगा? इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी डेलिबरेट। ये याद रखना, एडलिब का ऑपोजिट है डेलिबरेट। डेलिबरेटली मतलब कुछ करना, इच्छाकृत कह सकते हो। एडलिब मतलब अनिच्छाकृत, ये याद रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, meaning of chicken feed. Chicken feed का मतलब क्या है? Meaning a very small money, a huge money या फूड फॉर थॉट या नन ऑफ दिस। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी वेरी स्मॉल मनी। <coughs> सॉरी, थोड़ा सा गला खराब है। So a very small money. So आज के लिए इतना ही। Thank you so much. आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और online class के लिए रजिस्टर हो जाओ। Thank you so much.